अब हम क्योंकि action research समझने लगे हैं तो मैं आपको एक डिफरेंट एग्जांपल बताता हूं जो कि एक्चुअली action research का ही आउटकम था। इसे कहते हैं reflective teaching model. Reflective teaching model, ठीक है। अब ये क्या है? ये एक्चुअली एक इस प्रकार का मॉडल है कि अगर आप इसको, अगर आप इसको लागू करते हैं तो आप हर रोज बेहतर होते जाएंगे। आप अगर इसे लागू करते हैं तो हर रोज आप बेहतर होते जाएंगे, ठीक है ना। ये, ये कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से आता है। इसका डेवलपमेंट कहां पे हुआ? कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में हुआ, जहां से जॉन डुई, किलपैट्रिक, स्टीवेंसन ऐसे लोग थे। टीचर को क्या करना चाहिए? अपने लेसन को प्लान करना चाहिए, ठीक। प्लान करने के बाद क्या करना चाहिए? एग्जीक्यूट करना चाहिए। एग्जीक्यूट करने के बाद क्या करना चाहिए? स्टूडेंट से फीडबैक लेना चाहिए। उसके बाद क्या करना चाहिए? रीप्लान करना चाहिए, री एग्जीक्यूट करना चाहिए, री फीडबैक लेना चाहिए। फिर क्या होगा? अगले साल फिर पढ़ाए तो फिर से प्लान कर लो, ठीक है ना। ये रिफ्लेक्टिव टीचिंग साइकिल है। कहां से आई? ये पता किया गया कि पहले तक टीचर प्लान करता है, फिर उसको एग्जीक्यूट करता है, उसके बाद में कुछ टीचर फीडबैक लेते हैं और कुछ नहीं लेते, और वो इसे क्लोज कर देते हैं असेसमेंट पे आकर के। रिफ्लेक्टिव टीचिंग कहती है कि assessment is not part of your, your teaching plan. Assessment को अलग रखिए, अपनी टीचिंग को टीचिंग को बेहतर करने के लिए आप रीप्लान कर लो, री एग्जीक्यूट कर लो और री फीडबैक का इंतजाम करो। बहुत समय तक अलग-अलग प्रकार की हाइपोथेसिस को कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में लागू किया गया और उसके बाद इसको एक आउटकम के रूप में देखा गया। डिपार्टमेंट ऑफ टीचर एजुकेशन ने इस, इस action research को किया था, जिसका अंतिम चरण ये निकला। जब ये चरण निकला तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने क्या कहा? That reflective teaching model itself is an action research.
क्योंकि ये सर्कल खत्म होने के बाद आप एक नया सर्कल चालू करते हैं जिसमें आप रीप्लान कर रहे हैं। तो पूरी टीचिंग ही एक्शन प्लान में डाल दीजिए, आपकी टीचिंग हमेशा बेहतर होती रहेगी। और आपका एक सेक्शन, एक चैप्टर, एक दिन आप देखेंगे आप सबसे अच्छे तरीके से पढ़ा रहे होंगे, ठीक। So that was the, that was the process of action research which was applied on teacher education and teacher exec-, teaching execution.